वैक्सीन को लेकर जिसका जिक्र अभी कर रहे थे ग्रीमंत्री भी बंगाल में सियासी घमासान मच गया है टीमसी के कुछ विधायकों ने खुद वैक्सीन लगवाली पूरे हिंदुस्तान को पता है कि पहले फेज में फ्रंट लाइन वरकर्स और हेल्थ वरकर्स को वैक्सीन लगाई जा रही है लेकिन पश्चिम बंगाल में तो कमाल हो गया बंगाल से कल शर्मसार करने वाली खबर आई दीदी के विधायकों ने कायदे कानूर को ताक पर रखकर जबरन वैक्सीन लगवाई पुर बर्दमान जिले में टीमसे विधायक ने न सर्फ नियम तोड़े बलकि सबसे पहले जाकर वैक्सीन ले ली खबर है कि पार्टी के कई नेताओं ने वैक्सीन ली इसके अलावाद तटवा से विधायक रबिंद नाथ चटर जी ने भी नियम तोड़कर वैक्सीन लगवाई टीका लगवाने वाले टीमसी नेताओं में भटार से टीमसी विधायक सुभाश मंडल टीमसी के पुर्विधायक बनमाली हाजरा और पूर्वी बर्धमान के जिला परिशद अध्यक्ष जाहर बागडी का नाम भी शामिल है बंगाल में कल करीब साड़े 9000 लोगों को वैक्सीन लगाई गई लेकिन दीदी फिर भी ये कह रही है कि हमें कम वैक्सीन भेजी गई कैलाश विजवर्गी ने ट्वीट कर फल्टवार किया और लेखा कि बंगाल में टीमसी के विधायकों और गुंडो ने जबरदस्ती वैक्सीन लगवाली और ममता जी शिकायत कर रही है उधर टीमसी विधायकों के वैक्सीन लेने पर पूरवी वर्दमान की आम जनता क्या सोचती है ये देखे हमारे सन्वाराता अभिशेक उबाद्याई की रिपोर्ट वैक्सीन लगना शुरू हो गई क्या है हमारे काल से हुआ किसको लगी पहली वैक्सीन एमले साब को पहले लग गई शुरूआ तुनों ने कर दिया पहले एमले बाद में पबलिक लागा लिया अभी तो हमने टीवी पर देखा जे एमले साब लगा लिया लगा लिया तो क्या आपको फील होता है ठीक किया पहले किसे लगाना कि पहले तो नास, डक्तर, पुरोशवा का स्टाफ है अमले साब ही डॉक्तर है क्या है यहां पर नहीं है मालूम नहीं मालूम नहीं है लगाना चाहिए या उनका नंबर बाद में आना चाहिए उनका नंबर बाद में आना चाहिए उनका नंबर बाद में आना चाहिए पहल परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे टीवी नाइन भारत वर्ष पर